इस वर्ष छह पक्ष आ रहा है। जो तेरह दिन का आषाढ़ महीने का जो कृष्ण पक्ष है, यह तेरह दिन का है। प्रायः कोई भी पक्ष एक महीने में दो पक्ष होते हैं, एक शुक्ल पक्ष और एक कृष्ण पक्ष। तीस दिन के महीने में यह दोनों पक्ष पंद्रह पंद्रह दिन के होते हैं। कभी तिथि का ह्रास और तिथि की वृद्धि अर्थात तिथि क्षय तिथि क्षय के कारण चौदह दिन का पक्ष हो जाता है और तिथि वृद्धि के कारण सोलह दिन का पक्ष हो जाता है। यह सामान्य बात है, लेकिन जब दो तिथियों का क्षय होता है तो वह अत्यंत हानिकारक होता है। इस वर्ष आषाढ़ महीने की कृष्ण पक्ष की द्वितीया और चतुर्दशी तिथि का क्षय हो रहा है। ये दो तिथियों का क्षय हो जाने के कारण यह आषाढ़ महीने का कृष्ण पक्ष तेरह दिन का हो गया है और यह तेरह दिन का जब पक्ष होता है तो महाभारत जैसी स्थितियों को उत्पन्न करता है। जब कोई ग्रहण एक ही महीने में दो ग्रहण आ जाते हैं और कृष्ण पक्ष या शुक्ल पक्ष कोई भी छह पक्ष अर्थात तेरह दिन का हो जाता है तो वह राजनीतिक दृष्टि से भी बहुत हानिकारक रहता है। राजनीति में उथल पुथल की स्थिति बनी रहती है, अनेक प्रकार के विरोधी देशों के द्वारा युद्ध की संभावनाएं बन जाती हैं। प्रायः ऐसा देखा जाता है कि पानी या तो बहुत अधिक बरसता है, उस बाढ़ के कारण विनाश होता है, अथवा कहीं-कहीं बिल्कुल सूखा पड़ जाता है, उस कारण से भी त्राही त्राही जनता जो है करती है और भूख और प्यास से व्याकुल होती है। अनेक प्रकार के असाध्य रोग उत्पन्न होते हैं तेरह दिन के पक्ष के कारण, और इस प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं कि जिनको समझना, जब तक कोई वैद्य डॉक्टर उस रोग को समझ पाते हैं, समझने से पहले ही उस रोगी की मृत्यु हो जाती है। इस प्रकार लाश पर लाशें बिछ जाती हैं रोग के कारण, महामारियों के कारण। और इस प्रकार की कई बार पक्ष मैंने अपने जीवन में देखे हैं कि ऐसी स्थितियां उत्पन्न हुई हैं, और जिसमें केवल एक ही आध्यात्मिक का केवल सहारा रहता है, अपने जो इष्ट देवता हैं या जो कुल देवता हैं उनकी शरण में जाकर के, जो ग्राम देवता हैं उनकी शरण में जाने से ही वो सारी आपदाएं दूर होती हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि शनि का वक्री होना, साथ में शुक्र जैसे शुभ ग्रह का अस्त होना और उसके साथ तेरह दिन का छह पक्ष होना, यह निश्चित रूप से बड़ी-बड़ी आपदाओं का संकेत करता है।